चलिए अब हम देखते हैं Proteins, Carbohydrates और Nucleic Acids के अंदर बॉन्डिंग कैसे फॉर्म होती है। सबसे पहले हम देखेंगे Proteins के अंदर बॉन्डिंग। के सामने यहाँ पर दो अमीनो एसिड्स दिखाए हैं, जिसमें से एक अमीनो एसिड का ये कार्बोक्सिल ग्रुप और दूसरे अमीनो एसिड का ये अमीनो ग्रुप, ये दोनों ही यहाँ पर कंबाइन करेंगे और फॉर्म करेंगे यहाँ पर पेप्टाइड बॉन्ड को। तो आप देख सकते हैं, जैसा कि हमने पहले भी बताया था, यहाँ पर कार्बोक्सिल ग्रुप का ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप और अमीनो ग्रुप का ये हाइड्रोजन ग्रुप, ये दोनों मिलके एक वाटर मॉलिक्यूल को फॉर्म करते हैं, जो कि इस रिएक्शन में रिलीज आउट हो जाता है और बच जाता है यहाँ पर ये पेप्टाइड बॉन्ड। तो आप देख सकते हैं ये पेप्टाइड बॉन्ड यहाँ पर कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में फॉर्म हुआ है, जो कि दो अमीनो एसिड्स के कार्बन और नाइट्रोजन ग्रुप हैं। यानी ये कार्बन अल्फा कार्बन नहीं होता, ये कार्बन वो कार्बन रहता है जो अमीनो एसिड में कार्बोक्सिल ग्रुप का कार्बन रहता है। तो यानी कि अगर आप इस तरह का बॉन्ड देखते हैं जो कि अल्फा और अमीनो ग्रुप के बीच में है, इसे हम पेप्टाइड बॉन्ड नहीं कहते, क्योंकि अभी हमने देखा कि रिएक्शन में ये बॉन्ड कैसे फॉर्म हुआ है, यानी कि ये यहाँ पर डिहाइड्रेशन रिएक्शन से फॉर्म हुआ है। दो मोनोसैकेराइड यूनिट आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने सामने। तो यहाँ पर एक मोनोसैकेराइड का हाइड्रोजन और दूसरे मोनोसैकेराइड का हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये दोनों ही आपस में कंबाइन होकर वाटर मॉलिक्यूल को यहाँ से रिलीज आउट कर देते हैं और मिलकर बना देते हैं यहाँ पर ये ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, यानी कि ये भी एक तरह की डिहाइड्रेशन रिएक्शन है, जहां पर ये वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो जाएगा और ये दोनों मोनोसैकेराइड्स कंडेंस होकर ये ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड को यहाँ पर फॉर्म कर देते हैं। नेक्स्ट अब हम देखेंगे Nucleic एसिड के अंदर किस तरह के बॉन्ड हमें देखने को मिलते हैं, यानी कि वहां पर न्यूक्लियोटाइड जो है वो आपस में कौन से बॉन्ड से जुड़ी रहती है। तो यहाँ पर आप अपने सामने एक न्यूक्लियोटाइड यूनिट देख रहे हैं, ये ज्वाइन होगी अगले न्यूक्लियोटाइड यूनिट से। तो जैसा कि हमने पहले भी सीखा था, यहाँ पर ये जो राइबोज शुगर है इसमें से कार्बन के पोजीशंस अगर हम देखें तो ये है फर्स्ट कार्बन, ये सेकेंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये रहता है फिफ्थ कार्बन। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि ये जो थर्ड कार्बन है इसकी बॉन्डिंग होती है इस फिफ्थ कार्बन से, लेकिन बीच में हमेशा रहता है ये फॉस्फेट ग्रुप, क्योंकि ये फॉस्फेट ग्रुप जो है वो न्यूक्लियोटाइड के अंदर फिफ्थ कार्बन से अटैच्ड होता है। तो यहाँ पर ये जो थर्ड कार्बन का हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, इसका ये हाइड्रोजन एटम और फॉस्फेट ग्रुप का ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये दोनों ही मिलकर यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल को फॉर्म करते हुए निकल जाएंगे और एक कंडेंसेशन प्रोसेस से, यानी एक कंडेंसेशन रिएक्शन से यहाँ पर भी एक बॉन्ड को वो फॉर्म कर देते हैं।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो बॉन्ड फॉर्म होता है इसे हम कहते हैं फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज। अब हमने इसको फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज इसलिए कहा है क्योंकि जो भी बॉन्ड फॉस्फेट और शुगर के कार्बन के बीच में फॉर्म होता है उसे हम कहते हैं एस्टर बॉन्ड, यानी कि ये यहाँ पर एक एस्टर बॉन्ड है। इसी तरह फॉस्फेट और कार्बन के बीच में एक एस्टर बॉन्ड यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। क्योंकि यहाँ पर दो एस्टर बॉन्ड्स हैं इसीलिए डायस्टर यहाँ पर यूज किया है और बीच में यहाँ पर प्रेजेंट है एक फॉस्फेट ग्रुप, तो ये पूरा बॉन्ड यहाँ पर है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड या फिर फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज।